8.30 को आपका एक्सिडेंट होता है और 9 o'clock आप मेंस की एक्जाम देने जा सकता है इंटर्वियू से पहले एक महिने दग आप हॉस्पिटलाइजड है और उसे एक विक पहले आप डेली जाके उसके प्रिपरेशन कर सकता है तो लग हैस टू कम विथ यो उसको आना पड़ेगा और आपको IPS बनाना पड़ेगा लेकिन में एक्जाम के लिए निकला मेंस मेरा था सुबह जी एस थी का पेपर था 8.30 को मेरा स्कूर्टी स्लीप हो गया मेरा लिगामेंट इंजरी हो गया लेफ्ट हैंड में इंजरी था, सीड से ब्लीडिंग हो रहा था लेकिन मेरे बस दो अप्शन थे मैं खड़ा हूँ और मैंने देखा ओके, माइ राइट हैंड इस सेफ एन आ डिसेड़ेगा और राइट था एक्जाम मेरे बस दो ही अप्शन थे या तो मैं वहाँ से उटके रोने लगू यार मेरे साथ यह ऐसा क्यू हुआ मेरा एक्टिरेंट हो गया, मेरा मेंस करा हो गया और हॉस्पिलस जाओ या दूसरा ओप्शन था कि मैं देखू कि मैं तीन गंडे और सरवाई कर सकता हूँ वो इस मॉमेंट भी आपको डिसाइड करना है कि आपको वहाँ से यूटन लेना है या आपको वहाँ से आगे निकलना है इन सब लोगों ने डिसाइड किया कि उनको वहाँ से आगे निकलना है and that is the funda of life success उनी को मिलता है जो इस struggle वाले मॉमेंट से आगे निकलने की सोचता है जब भी आपको लगे कि आपकी सिरी पर बहुत मुसीबत है जब भी आपको लगे कि आप हर तरह से गिर चुके है जब भी आपको लगे कि आपके पास कोई option नहीं है तब एक चीज आप अपने दिमाग में लाएगा कि यही moment है जहां से आपकी तक्दिर बदलने वाली है क्योंकि diamond जो होता है वो जितना ज्यादा गिसता है उतनी ज्यादा उसकी value होती है सोना जो होता है वो जितना ज्यादा तपता है उतनी उसकी value होती है अगर आप जिन्दगी में तप रहे हैं अगर आप जिन्दकी में गिस रहे, अगर आपको लग रहा है कि आप हर तरह से मुसीबतों में गिरे हुए है, तभी आपकी जो value वो बढ़ने वाली है और यही मेरा attitude रहे, लोग बोलते हैं कि तुमारी financial condition ठीक नहीं थी, पापा electrician थे, मम्मी housewife थी, diamond के कार खाने में काम करती थी, उसके बाद उन्होंने marriage में रोटिया बनने का काम किया, और उस तरस में पढ़ा लेकिन जब मुझे पूछा जाता है कि ऐसी कौन सी चीज़ है आपकी life में जो आप बदलना चाहते हैं, and I said nothing योगि वो चीज़ें नहीं होती मेरी life में, तो शायद आज आपके सामने में नहीं होता तो अगर life में problems है, अगर life में struggle है, जब सर ने बुदा है, struggle is a part of life, and I strongly believe in that भारत वर्ष का सपना चंद्रकुप्त ने देखा, चानक्या ने देखा, और उस भारत वर्ष को बनाने के लिए जब ये संगर्ष जारी था और तब राजा धननन्द की डॉटर दूर दरास से चंद्रकुप्त को प्यार हो जाता है, और जब चानक के उनको बोलते हैं कि नहीं, तुम्हें उससे दूर रहना है तब चंद्रकुप्त बोलता है, आचारे कभी-कभी सोचता हूँ कि जिन्दगी में या ये भारत के समराट बनने के लिए इतना त्याग, इतना बलिदान ना देना होता तो और तब चानक के रिप्लाइ करते हैं, तो हर कोई भारत का समराट होता अगर आई-एस बनने के लिए, आई-पी-एस बनने के लिए सैक्रिफाइस करना नहीं पड़ेगा, अगर उसके लिए आपको त्याग नहीं करना पड़ेगा, तो आज पूरे इंडिया में हर गर में आपको आई-एस आई-पी-एस मिल जाएंगा मुझे exact date याद है, 23rd March को मेरा interview था, 20th February को मुझे hospital में admit किया गया, क्योंकि मुझे infection हो गया था बहुत बहुत high fever था, तो IV के अलावा को अप्शन नहीं था 1st of March को ठीक होगे मैंने सुचा चलो Delhi निकलते हैं, 2nd of March को में Delhi पहुचा, 3rd March को वापस से tonsillitis का अटेक होने की वज़े से flight लेगे वापस से पालनपूर, एमदाबाद Again, hospitalization, 15th of March को I got relieved from the hospital, 16th of March को में Delhi पहुचा और 23rd of March को I gave my UPSC interview So, एक महिने का hospitalization, उसके बाद, जब दिमाग में ये था कि मेरे साथ जो रोग interview दे रहे हो एक महिने से preparation कर रहे है And एक महिने से में hospital में था, again I thought, this is the moment to prove yourself I went to the interview और पूरे इंडिया में second highest marks in interview